जेहिन दोस्तों मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ टाटा एस गोल्ड ये टाटा एस गोल्ड कमेर्शल गाड़ी है ये ये गाड़ी फेल है आज की कंडिशन में बी-ए-6 बी-ए-6 गाड़ी मतलो आप ये-6 गाड़ी में भूट सारी प्रोब्लम है आप देख सकते हो चम से बी-ए-6 मतलेना भाई मेरे भाई ये टाटा की बी-ए-6 मतलेना कभी भी गलती मतले आपसे हाथ जोड के निवेदाने हाथ जोड के प्रातना है मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि कंपनी वाले तुम से हजार बात बोलेंगे के भाई ये ले लो हम आपको बहुत अच् आप देख सकते हो एक मिंट में साइट ुकुल अबरेने जए सकते हो last आप देख सकते हो उसके बाद अभी गाड़ी को एक महिना हुआ कितने दीन एक माषी एक महिने में गाड़ी काम पर आ घई और कमपनी वाले को बոला तो बोले की कुछ नी होका आप तुमारे हिसाब से देख लो यह है मेरी गाड़ी के चेशिस नम्मर आप देख सकते हो यह ढिर देख सकते हो आप गाड़ी के पिछे नमब नहीं है नहीं गाड़ी एक। गारी पीछे के नमne मार भी देख सकते हो। पिछे के नममर भी नहीं आए। यह पावन जाट मेरे नाम से है, मैं इंपी मद्ध्रदेश्य हूँ, और मैंने अभी ली यह गाड़ी को गाड़ी उठाईये, आप से भिंती हाथ जोड़के, कि यह गाड़ी मतलो आप, मेरी बात मानो तो, यह गाड़ी फेले, पेल के साथ साथ कंपनी, कंपनी बादे करती ह अपने अपने एक नहीं होते हैं, आप से इंवेदन हैं यह गाड़ी कभी मतलो, बीएस सिक्स, पुरानी गाड़ी चला लो आप टाटाई, पुरानी गाड़ी बहुत सही है, बीएस सिक्स सही नहीं है, और उसके बाद कंपनी इतना जुड बोलती है, मैं इधर हर्दा से ग डीजिटल में बहुत सारी दिक्कत है, जह इन दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक करना, नहीं तो मत करना, तो लाइक करो या मत करो पनी गाड़ी मत खरीदो, पैसे बरबाद मत करो, मेरे को 5,60,000 में गाड़ी पड़ी है, केश में, यह गाड़ी सही नहीं है, मैंने मार्क करेटिंग के लिए लीपन वो सक्सेज नहीं हो रही है, जाए